विश्व का पहला first text SMS Neil Papworth ने 3 दिसंबर उन्नीस को भेजा था, जिसमें लिखा था, Merry Christmas Neil Papworth text message SMS developer और जनक के रूप में जाने जाते हैं। मोबाइल फोन से सबसे पहले फोटो फिलिप कान के द्वारा ली गई थी। यह कैमरा फोन के जनक थे। यदि आपका मोबाइल फोन खो जाता है या फिर नेटवर्क नहीं आता है, उस डर को नोमोफोबिया कहते हैं। Indian Council of Social Science के रिकॉर्ड के अनुसार भारत में लोग एक दिन में लगभग छह घंटे फोन का इस्तेमाल करते हैं। दुनिया का सबसे मजबूत फोन सोनिम XP three three hundred है, जिसे चौरासी फीट की ऊंचाई से गिराकर टेस्ट किया गया, लेकिन वह नहीं टूटा। इसका नाम Guinness Book of World Record में दर्ज है। दुनिया में सबसे अधिक फोन चीन द्वारा निर्मित किए जाते हैं। मोबाइल फोन में अपोलो 11 चंद्रमा लैंडिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले कंप्यूटरों की तुलना में अधिक कंप्यूटिंग शक्ति है। सबसे पहला फोन उन्नीस में यूएस में सेल किया गया था, जिसकी कीमत करीब चार हजार डॉलर थी। एप्पल फोन कंपनी ने 2012 में एक दिन में तीन सौ चालीस हजार आईफोन का विक्रय किया था। जापान में 90 परसेंट मोबाइल कंपनियां वाटरप्रूफ मोबाइल बनाती हैं। इसका कारण है कि जापानी लायक नहाते समय भी फोन का इस्तेमाल करते हैं। मोबाइल से निकलने वाला रेडिएशन से सिर दर्द की परेशानी होती है। सबसे पहले मोबाइल कॉल 3 अप्रैल 1976 को की गई थी, जो कि पूर्व मोटोरोला आविष्कारक और जनक थे। एप्पल कंपनी के आईफोन माइक्रोसॉफ्ट के सभी प्रोडक्ट की अपेक्षा में ज्यादा बिकते हैं। नोकिया 1100 फोन दुनिया का सबसे ज्यादा बिकने वाला फोन था। ब्रिटेन में प्रतिवर्ष एक लाख मोबाइल फोन किसी कारण से टॉयलेट में गिरा दिए जाते हैं।
जो लोग मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, वह अपना सबसे ज्यादा समय सोशल मीडिया और मोबाइल गेम में बिताते हैं। एप्पल का आईफोन अगर प्रतिदिन हम फुल चार्ज करते हैं तो यह एक साल में zero dot two five US dollar की बिजली की खपत करता है। एक स्मार्टफोन को बनाने के पीछे लगभग दो लाख पचास हजार अलग अलग पेटेंट का इस्तेमाल किया गया है।
सबसे ज्यादा मोबाइल मैलवेयर एंड्रॉयड यूजर को टारगेट करते हैं। मोबाइल फोन दुनिया का सबसे तेज बढ़ने वाला बिजनेस है। मलेशिया एक ऐसा देश है जहां पर सिर्फ टेक्स्ट मैसेज के द्वारा ही लोग अपने साथी को तालक दे सकते हैं। यह मलेशिया में लीगल है। एक शोध में पाया गया है कि शार्क हमलों की अपेक्षा 2015 में सेल्फीज लेने से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। दुनिया का सबसे महंगा आईफोन फाइव था। इस फोन की कीमत 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर थी। ऐसा इसलिए था कारण यह फोन 135 ग्राम 24 ग्राम कैरेट के सोने से बना हुआ था। इसके अलावा इसके चेसिस में 600 सफेद हीरे लगे थे।